मैं मोटा नहीं हूँ, मैं तेज भाग सकता हूँ। मैंने योयो टेस्ट पास किया है और जब team india सिलेक्ट होती है तो उस रात दुख भी होता है। ये शब्द किसी और के नहीं बल्कि sarfaraz khan के हैं, जिन्हें किसी भी team india में चुना नहीं गया। घरेलू क्रिकेट में sarfaraz khan के बल्ले से ढेरों रन आए, लेकिन फिर भी सिलेक्टर्स ने उन्हें झूठे वादे किए और उन्हें सिलेक्ट नहीं किया। इस रिपोर्ट में मैं आपको sarfaraz khan की कुछ बातें बताने वाला हूँ, जिसमें उन्होंने खुलासे किए हैं कि कैसे सिलेक्टर्स ने उनसे झूठ बोला, फिटनेस पर कितने सवाल उठते थे और जब team india में उन्हें मौका नहीं मिला तो वो रात उनके लिए कितनी बड़ी रात थी। भारत के ब्रेडमैन कहे जाने वाले sarfaraz khan जब मैदान पर जाते हैं, रन बनाते हैं, अपनी टीम को जीत दिलाते हैं, लेकिन फिर भी team india में सिलेक्शन नहीं पाते हैं। वो बात हैरान कर देने वाली है, लेकिन ये सच है। छत्तीस मैच में 3380 रन, जिसमें 80 से ज़्यादा का औसत, सर्वाधिक 301 रन, 12 शतक और 9 हाफ सेंचुरी है। आंकड़े बताते हैं कि अभी तक team india में sarfaraz khan को एंट्री मिल जानी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। झूठे वादे किए गए, भरोसा दिया गया, लेकिन सिलेक्शन का फोन तक नहीं आया। अब sarfaraz khan ने खुलासा किया है कि कैसे सिलेक्टर्स ने उनसे झूठ बोला था। sarfaraz khan ने बताया कि बेंगलुरु में रणजी ट्रॉफी के फाइनल के दौरान जब मैंने शतक बनाया तो मैं चयनकर्ताओं से मिला। मुझे ये बताया गया कि आपको बांग्लादेश में मौका मिलेगा, उसके लिए तैयार रहे। हाल ही में मैं चेतन शर्मा सर से मिला। जब हम मुंबई के होटल में चेक इन कर रहे थे, उन्होंने मुझे निराश ना होने के लिए कहा और कहा कि मेरा समय आएगा, अच्छी चीज़ें होने में समय लगता है और आप बहुत करीब है, आपको मौका जरूर मिलेगा। इसलिए जब मैंने एक और महत्वपूर्ण पारी खेली तो मुझे उम्मीद थी अब सिलेक्टर्स ने सरफराज को भरोसा दिया है कि वो team india में आएंगे, लेकिन उन्हें थोड़ा सब्र रखना पड़ेगा। लेकिन अब sarfaraz khan ने खुद खुलासा किया है कि जब team india में उनका सिलेक्शन नहीं हुआ था तो उनका हाल बेहाल था और वो रात उनके लिए सबसे लंबी रात थी। सरफराज के मुताबिक टीम सिलेक्शन के अगले दिन मैं असम से दिल्ली आया और पूरी रात सो नहीं सका। मैंने खुद से पूछा कि मैं वहाँ क्यों नहीं हूँ, लेकिन अपने पिता से बात करने के बाद अच्छा महसूस कर रहा हूँ। sarfaraz khan ने घरेलू क्रिकेट में ढेरों रन बनाए हैं, लेकिन हर बार उनकी फिटनेस पर सवाल उठते रहे। लेकिन अब फिटनेस को लेकर भी भारत के इस ब्रेडमैन ने सवाल करने वालों को ऐसा जवाब दिया कि अब शायद ही सरफराज की फिटनेस पर कोई सवाल उठाएगा। सरफराज ने कहा कि मैं फिट हूँ और तेज भाग सकता हूँ। हर किसी के शरीर का आकार अलग होता है। मैंने योयो टेस्ट पास किया है, क्योंकि अगर पास नहीं होता तो मैं ipl नहीं खेल पाता। खैर, सरफराज फिट है, रन बना रहे हैं और उन्हें मौका मिलने वाला है, लेकिन पिछले कुछ दिन उनके साथ ऐसे गए जिसे वो भुलाना चाहते हैं। अब देखना होगा कि देश के इस ब्रेडमैन को कब team india की जर्सी पहनने का मौका मिलता है।